हाय एवरीवन, आप सभी का एक बार फिर से एजुकेशनल चैनल में स्वागत है। और आज की वीडियो में हम आप सभी के लिए लेके आए हैं PhD ADMISSION का लेटेस्ट अपडेट जो कि स्टेट गवर्नमेंट यूनिवर्सिटी से आया है। 10 अक्टूबर 2024 को स्टेट गवर्नमेंट यूनिवर्सिटी से पीएचडी के एडमिशन की प्रक्रिया संचालित हो रही है और जहां पे अगर आप यूजी पीजी हैं तो डायरेक्ट आवेदन कर सकते हैं। NET JRF की बाध्यता नहीं रखी गई है। अगर आप NET JRF हैं तो रिटन टेस्ट से आपको छूट दे दिया जाएगा और अगर आप NET JRF नहीं हैं तो आपको रिटन टेस्ट के माध्यम से यहाँ पे प्रवेश आप पाएंगे। यहाँ पे आवेदन शुल्क एक हज़ार रुपये रखा गया है। जो लोग पीएचडी में एडमिशन लेना चाहते हैं तो एक हज़ार रुपये आवेदन शुल्क देके आप 27 अक्टूबर तक इस प्रवेश प्रक्रिया में भाग ले सकते हैं और यहाँ पे रिटन टेस्ट और प्लस इंटरव्यू के माध्यम से आपको प्रवेश दिया जाएगा। साथ में बता दें कि यह बी प्लस ग्रेड नैक के द्वारा प्राप्त हुआ यूनिवर्सिटी है, तो आप अगर यहाँ पे एडमिशन लेते हैं तो आपको इन्वायरमेंट अच्छा मिलेगा अपने रिसर्च वर्क के लिए और यहाँ पे आपका पीएचडी का एडमिशन फीस भी कम लगने वाला है। यहाँ से 10 से बारह हज़ार रुपये में आपको एडमिशन मिल जाएगा पीएचडी में। यहाँ पे जो नंबर ऑफ वैकेंट सीट है सब्जेक्ट का, पहले आप देख लीजिए कि किस किस सब्जेक्ट में कितनी सीटें हैं। यहाँ फिजिक्स में सीटें आपकी सिक्सटीन है, मैथमेटिक्स से सेवनटीन है, लाइफ साइंस में ट्वेंटी थ्री है, केमिस्ट्री में फिफ्टी सिक्स है, स्टैटिक्स में आपका ट्वेंटी टू है। तो जितने भी आपके maximum subjects normally UG PG में चलते हैं सभी की सीट्स यहाँ पे अवेलेबल है। चाहे लॉ का आप देखेंगे, चाहे आपका साइकोलॉजी का देखेंगे, चाहे हिस्ट्री का देखेंगे, सोशियोलॉजी का देखेंगे, फिलोसफी है, गुजराती है, सभी सब्जेक्ट्स में यहाँ पे सीट्स अवेलेबल है। यहाँ की हिंदी, इंग्लिश में सीट्स अवेलेबल है, कॉमर्स, स्टैटिक्स, एजुकेशन, सभी सब्जेक्ट्स में यहाँ सीट अवेलेबल है। तो अगर आप हायर एजुकेशन में अपना करियर बनाना चाहते हैं तो आप यहाँ पे आवेदन देके पीएचडी अपना कंप्लीट कर सकते हैं। अब आपको ले चलते हैं ऑफिशियल वेबसाइट से और बताते हैं कि कहाँ से ये आपका पब्लिक नोटिस जारी किया गया है पीएचडी के एडमिशन के लिए। तो ये है official website Gujarat university dot A C dot in के माध्यम से आप यहाँ पे आवेदन दे सकते हैं। और यहाँ पे जैसे ही Official Link पे जाएंगे आपको PhD and MPhil information जो है यहाँ पे PhD ADMISSION 2024-25 का इंफॉर्मेशन मिल जाएगा और डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक Pdf सभी अवेलेबल हमने करा दिया है। सेल्फ इन्फॉर्मेशन जाके आप ले सकते हैं लिंक के माध्यम से। तो यहाँ पे इंपॉर्टेंट इंस्ट्रक्शन है एंट्रेंस एग्जाम से जुड़ा हुआ और यहाँ पे जो है आपका शेड्यूल है आपके जो पीएचडी के एडमिशन की प्रक्रिया चलेगी और यहाँ पे वैकेंट सीट का इंफॉर्मेशन दिया गया है। तो यहाँ पे जो आपका इंपॉर्टेंट डेट्स है उसके ऊपर पहले बात कर लेते हैं। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं वन थाउजेंड की फ़ीस है, साथ में आपका रजिस्ट्रेशन की प्रक्रिया का जो डेट है ये 10 अक्टूबर से 25 अक्टूबर तक नॉर्मली चलेगी। पेमेंट लेट फीस मार्क करिएगा, जो लोग रजिस्ट्रेशन कर चुके होंगे उनको लास्ट टाइम दिया जाएगा 27 अक्टूबर तक फ़ी पेमेंट करने के लिए, लेकिन न्यू रजिस्ट्रेशन 27 अक्टूबर को नहीं होने वाली है, ये 25 अक्टूबर तक ही आपके चलने वाली है। यहाँ पे आपको मिलेगा आपके जो हार्ड कॉपी है उसको सबमिट करने का चौदह आपके अक्टूबर से तेरह अक्टूबर तक का समय। और यहाँ पे दिया जा रहा है कि आप एलिजिबल कैंडिडेट्स का लिस्ट यहाँ पे उन्नीस ग्यारह दो हज़ार चौबीस तक आपको ऑफिशियल वेबसाइट पे मिल जाएगा, जो कि जो लोग को पीएचडी के रिटन टेस्ट से छूट छूट दिया जाएगा और जिनको रिटन टेस्ट देना पड़ेगा, ये सभी इन्फॉर्मेशन आपको उन्नीस नवंबर को दिया जाएगा। इसके अलावा आपका जो एडमिट कार्ड टेंटेटिव डेट है अट्ठाईस आपका नवंबर को जारी कर दिया जाएगा और आपको तीस नवंबर को रिटन टेस्ट में बैठना पड़ेगा। इंपॉर्टेंट पॉइंट ये है कि रिटन टेस्ट में क्या क्या चीज़ें पूछी जाएंगी आपको यहाँ पे अभी हम क्लियर कर दे रहे हैं। तो ये है इंपॉर्टेंट इंस्ट्रक्शन कैंडिडेट्स के लिए जो लोग पीएचडी में अप्लाई करेंगे। तो आपको बता दें यहाँ पे हंड्रेड क्वेश्चन एमसीक्यू टाइप के पूछे जाएंगे और जो वन हंड्रेड माफ़ करिएगा वन से लेके फिफ्टी नंबर तक के क्वेश्चन, यानी फिफ्टी क्वेश्चन आपके रिसर्च मेथोडोलॉजी से रहेंगे और फिफ्टी क्वेश्चन आपके देखा जाए तो सब्जेक्ट से रहेंगे जिस सब्जेक्ट से आप पीएचडी करना चाहते हैं। निगेटिव मार्किंग बिल्कुल यहाँ पे नहीं रखा गया है। यहाँ पे ओ एम आर बेस्ड पे आपका एग्जाम होने वाला है। और आपको बता दें कि यहाँ पे कहा गया है कि कोई भी कैंडिडेट ऐसा नहीं है कि जो एग्ज़ाम के बाद क्वेश्चन बुकलेट अपने साथ ले जा सकता है, क्वेश्चन बुकलेट नहीं साथ में ले जाना है। ये हर विश्वविद्यालयों का देखा जाए नियम होता है, इसलिए आपको कभी भी देखा जाए जब आप लोग क्वेश्चन पेपर मांगते हैं तो क्वेश्चन पेपर जल्दी अवेलेबल नहीं हो पाता है किसी विश्वविद्यालय के पीएचडी के रिटन टेस्ट का। तो जो लोग रिटन टेस्ट से देखा जाए रिटन टेस्ट में क्वालिफाई करेंगे या रिटन टेस्ट से एग्जाम्प्टेड हो जाएंगे, उनको इंटरव्यू राउंड में जाना पड़ेगा, सिनॉप्सिस बनाना पड़ेगा, सिनॉप्सिस के साथ प्रेजेंट करना पड़ेगा। फिर जाकर देखा जाए तो आपके रिटन टेस्ट और इंटरव्यू के जो मार्क्स रहेंगे उसको एक साथ जोड़ के आपका मेरिट लिस्ट तैयार किया जाएगा, फिर एडमिशन दिया जाएगा। ओके, तो thanks for watching educational channel. इससे जुड़ा कोई भी क्वेश्चन पूछना चाहते हैं पूछ सकते हैं, और जब तक नेक्स्ट वीडियो नेक्स्ट अपडेट नहीं लाते हैं, फॉर वॉचिंग एजुकेशन चैनल। आप सभी का दिन बहुत बहुत शुभ हो।